हेलो एवरिवन, स्वागत है आपका आज की वीडियो में, आज हम करेंगे एक्सेलरेशन पे बेस्ट कुछ नुमेरिकल्स, क्वेस्टन्स, जैसे की गिवन है, फर्स्ट क्वेस्टन वी हैब, जैसा की हमने कल पड़ा था, जैसे की किसी बोडी का फ्री फॉल हो रहा है, फ्रीली फॉल कर रहे है कोई बी, भली थी बोडी भल रहा है, जैसे की गाडी काडी स्टन वी, जैसे की खीरी बोडी को हमने की पनी एक्रारिकल्स करने करने, जैसा क क्वेस्टना स्टने स्टना क्य Think發, इस और क्या में दॉने की गिंड टी पॉल प्रॉर्स आचलर्स कराओ grad कोई बस जो अपनी स्पीड को डिक्रीज कर रही है पहला पॉइंट नोट करने के लिए कि इसकी स्पीड डिक्रीज हो रही ही है अब इसकी स्पीड कम करके कितनी हो गई 60 किलोमेटर पर रार मतलब इसकी स्पीड इसकी स्पीड टेज ग्रीज डिक्रीज किलोमेटर पर रार लट इस फाइनल स्पीड एक्सलिशन निकालनी है तो कल भी हमने एक्सलिशन के लिए फोर्मूला किया था और वो क्या acceleration is equal to final velocity minus initial velocity divided by time बस उसी का use करेंगे और हम ये question number 2 solve कर गेंगे हाई ये दिखते हैं initial speed जो हमें दी है that is 80 km per hour final speed after decreasing that is 60 km per hour time that is given 5 second we know acceleration is equal to final velocity minus initial velocity divided by time what is final velocity here that is 60 what is initial that is 80 starting में यही थी km per hour इसकी unit भी साथ में लिखेंगे क्यों क्योंकि time हमें दिया है second में और speed हमारे पास है r में km per hour तो इसे भी हम km से meter में change करेंगे और r को seconds में convert करेंगे यह आगे आपके पास minus 20 km per hour and this is 5 seconds अब km से आप convert कर लीजिए meter में minus 20 into 1000 यह आगे आपके meters और एक hour में कितने seconds 60 minutes है और 60 एक minute में 60 seconds है that is इतने seconds और 5 seconds तो हमारे पास time दिया ही है ठीक है अभी आगया meter में meter per second नीची भी second है तो acceleration की units क्या होगी meter per second के यह भाला भी second नीची आएगा तो meter per second cancel जो होता है वो कर लेते है 5,4,20 4,9,36 ठीक है आपके पास आगया minus 10 divided by 9 meter per second square इसे हम cancels out कर लेते है 9,1,9 carry होगा 10 9,1,9 फिर से अगया तो स्ली 1,1,1,1 so on meter per second square इतनी अचलरेशन आपके पास आएगी आएगी यूनिफॉर्म एक्सलिशन के साथ मूव कर रही है अटेन से स्पीड बाद में इस स्पीड अटेन कर लेती है 40 किलोमेटर पर आब आन दिया है 10 मिनेट्स find its었 एक्सलिशन अभी स्टार्ट कर रही है so initial इसकी speed velocity कितनी होगी that is zero और final कितनी हो जाएगी attain की नहीं इसने 40 km पर आर यह final हो गई और यह time दिया है आपके पास 10 minutes तो formula यही रहेगा ठीक है यहाँ पर final 40 है initial आपके पास 0 है और time है 10 minutes सारी values को यहाँ पर पूट कर लेते हैं after putting values you will obtain like this now 40 अब किलोमेटर के बना लिए हमने meter पर आर एक घंटे में second 10 minutes में second अब यह आ गया हमारा किलोमेटर के हमारे पास बनेगी meter यह भी second में यह भी second में पर second square यह जाए गया कि acceleration अब जो cancel out होता है उसको cancel out कर लेते हैं 0 से 0, 0 से 0 after solving you will get just like this and obtained value of acceleration is acceleration is equal to 1 by 54 meter per second square इसको जब आप डिवाइट करेंगे तो आपके पास value हो जाएगी 185 meter per second square अगर आप इसको meter और second में निकालते हो किलोमेटर पर आर में निकालेंगे तो अंसे को छोड़ आएगा okay so this is the solution that we have find with the formula so keep practicing more examples to make the topic very much clear to you thanks for watching we'll see you next video